नमस्कार साथियों, मैं आनन्द प्रगास पांडे, इनमिसरा क्लासेश में आप सभी का स्वागत करता हूँ, जैसा कि आप लोग जान भी रहे हैं, कि आप लोग फर्स समेश्टर का पेपर आप लोग दे चुके हैं, और बहुत सारे जो हमारे विद्यार्थी हैं, जो दोस्त हैं, मित्र हैं, वो सभी लोग बहुत अच्छे-च्छे कमेंट और बहुत ही हमको गर्वानवित भी किये थे, ताकि हमें अवर भी गर्व हो सके, आप लोग को मैं आसा भी करता हूँ, आसा भी दिला रहा हूँ, कि जिस तरह से आप लोग अपना फीड़बैक दिये, कि नह होगा नहीं, और पेपर देने के बाद आप लोग का अब जो इस्टार्ट होगा, वो थर्ट समिष्टर का सलेबस इस्टार्ट होगा, और जैसा कि कल हिंदी के लिए नितेश सर ने शुरू भी कर दिया हैं सलेबस के अनुसार, और आज हम सलेबस ले करके चलेंगे, तो लेकिन हम सलेबस लेकर के चलेंगे, उसमें आपका 3-4 सबजेक्ट आपका एक साथ कमबाइन करके लेकर चलेंगे, आपको बस अपने जो अपका जो भी सबजेक्ट होगा, बस उस जगहां पर अपना संबजेक्ट का अनुसार अपना बाकि सैम ठोचीज़ें वही होगी, त तो बात यहां पे बिज्ञान सिछण की ही नहीं है हम आपको बिज्ञान सिछण ही नहीं पढ़ाएंगे बिज्ञान सिछण में आपको जीव बिज्ञान लेकर के चलेंगे बिज्ञान में आपका भहुती बिज्ञान रसायन बिज्ञान होता है लेकिन बहुती बिज्ञान के साथ-साथ है आपका ग्रिविорд विघ्यान के साथ-साथ यो बच्छEU बायलोजी से पढ़े होंगे उनके लिए जीव विज्यान क्योंकि इसमें आप को क्योंकि हम आपको अपको पढ़ाये थे जो आपको पूरा सलेवां चेंज हो जाएगे, आप BA, BSC, विकाम जो भी किये होंगे, इस पर आपका वीडियो पिछले एर का मतलब अप्लोड हो चुका है, Community टैब में आप जाएए, उसमें सर्च करिए, सबसे फर्ष्ट एक Community टैब लगा हुआ है, उसको आप वहाँ पर जा करके सर्च करिए कि आपको किस मतलब विज्ञान वर्क से आए, BA किये हैं, कि BSC किये हैं, कि विकाम किये हैं, और उस अनिस्वार अपना एक सब्जेक्ट चूच करिए, अगर आप आप आठ से होंगे, तो आठ का सब्जेक्ट के साथ हिंदी आपको कमपलसरी आपको पढ़ना पड़ेगा, और इंगलिस उसके लिए इंगलिस की भी क्लास आपके चलेगी, लेकिन हम आपको जो Science की जितने भी बच्ची होंगे, वो Science में वही सब्जेक्ट लेंगे, या तो मैथ लेंगे, मैथ के साथ Science लेंगे, उनके लिए Language जरूरी नहीं होता है, क्यों? क्योंकि Science या तो आप Science में भी एक Science Teaching लेंगे, और एक क्या लेंगे, मैथ लेंगे, और वही अगर जो Biology वाले चात्रों होंगे, Biology वाले चात्रों के लिए भी यही होगा, वो एक बिज्ञान सिछन लेंगे, और एक जीव बिज्ञान सिछन लेंगे, चलेंगे जिव बिज्ञान के भी बच्चों को साथ में लेकर के हम चलेंगे ऐसाने की एक साथ आप छोड़ देंगे तो आप कहीं कहीं आप देख रहे हैं जिव बिज्ञान की जितने भी आप लोग मतलब बीए मतलब बीएसी में आप लोग जितने भी जिव बिज्ञान के बनाएंगे लेकिन कहीं नहीं कहीं जब बिधियों की बात करेंगे तो बिधियों की बात हम एक साथ मैत के लिए कर देंगे मैत और साइंस ग्रिव भिज्यान सबकी एक साथ ही बिधियम पढ़ा देंगे तो आपका ग्रिव भिज्यान हो गया और उसके बाद आपका जीव भि वही विज्ञान है वही आपका धिरे-धिरे कहिने-कहिन मैथ थोड़ा सा अलग आएगा कुछ चीजे उसे मैथ में चेंज होगी बाकी सब चीजे लगबग लगव सेम मैथ में भी लगबग लगव कुछ चीजे सेम ही आ जाएंगे तो आजे देखिए क्या है तो देखिए ज एक चीजे हम आपको टाप्य किलियर करा देते हैं देखिए क्या है विज्यान सिछण सिचनु जैसे विज्ञान सिचनट जैस का आऊर्थ पहले जानेगे विज्यान की परिभासा जानेगे प्रकृती जानेगे आवसकता जानेगे तथा इनका छेत्र विज्यान.. का जो छेत्र होगा विस्तित उसके बारे में जानेंगे और अन्य विसयों में सा संबंध कि बिज्ञान का मैथ विसय में क्या संबंध है इतियास विसय विज्ञान का क्या संबंध है यह क्या नम है विज्ञान का जीव विज्ञान में क्या संबंध है भाउतकी में क्या संब गिरी बिज्ञान रहेगा तो गिरी बिज्ञान का पर्स जानेंगे, परिमासा जानेंगे, प्रक्रती जानेंगे, अगर हम आपको बिज्ञान का सले बस अगर पढ़ाते लेकर चलेंगे, तो वही आप अपना वही सब कुछ अपना सेम आप रख करके गिरी बिज्ञान लेकर लेकर के चलेंगे उसी में आपका जीव विग्यान लेकर के चलेंगे सब कुछ आपको वही चीज़ लेकर के चलना है आगे देखिए जैसे आधुनिक जीवन सैली पर विग्यान का महत जो हमारी आधुनिक जीवन सैली जूरा है उसमें विग्यान का हमारा क्या महत उसके बार और गृभ विज्ञान तीन चीजों का सपर 6 चाहए कि जो बिज्ञान सिखन का इस्थरों पर कि जो विद्गिान आमा अस्टर होगे माぎ हिंगे sponsored होगा प्राइमरी अस्तर होगा है उन में उन यहां पे bloom taxonami कि bloom के उद्देश्यों का संसोधित वर्गी करण कि bloom का टेक्सोनामी क्या है और bloom का टेक्सोनामी में हम पढ़ेंगे कि ज्ञानात्मक भावात्मक और क्रियात्मक पक्ष यह तीन चीजों पे पूरा आधारित है पूरा पाठिकरम तो उसके बारे में जानेंगे और उद्देश्यों का बेवारिक रूप से लिखने की बिधी और यह बिधी जो होगी जो हम bloom का टेक्सोनामी के बाद अगर हम इसमें बिधी की बात करें कि जो उनके बिध्यान सिच्छण के जो उद्देश होंगे उसमें हम पढ़ेंगे मेयर की बिधी और RC E.M की बिधी यह सब चीजी नहीं हो जागे करें अगर अगर हम वाद रहो हमें जो करें है सिच्छण की बिधियां आएगी जैसे अगर विख्ञान की बात करें तो विख्यान में बिधी या जाएगा पर दरसन बिधिया जाएगा, पर योजना बिधी आ जाएगी, यह सब बिधी क्या है, बिध्यान की बिधियां हो जाएगी, और आगे अगर इसी में, जब भी हम बिधियों को ले करके चलेंगे, तो इस बिधी में हम सब की बिधी एक साथ ले करके चलेंगे, जैसे बिध्यान की हिंदी में भी बैख्यान संदू जायं सकते हैं इस बिदियों के जुभी आपको सबसे हो इस चीज़ को सबसे अक्षे से समझ सकते हैं इस भीदियों को सुरू करेंगे पाइड होंगी वह सब कि सब सब विदियां एक साथ आपको पढ़ा दी जाएंगी उसके बार अगर बात करें सचन सायक सामगरी क्या यूच्च कर सकते हैं जrånई सवक्रीडियों विंस स्रभ सामगरी में आजकर प्रोजीक्टर नाब से पढ़ा सकते हैं आप देख रहें कि आनलाइन माद्यम से आपको पढ़ा रहे हैं ति यह सब क्या है यह सब सिच्छर की विदियां आ जाएगा उसमें हो सकता है थोड़ा सा अलग हो जाएगा तो अगर जहां जवरत पड़ेगी तो थोड़ा था उस को ले करके आपको चलें गए ता आप नएक कहीं तीन सीज एक साथ ले कर चलेंगी 200 बचना की बात करें गले करें तो क्या करतें हैं प्रयोंग करेंगे जितना किसी चीच की यह होटा है इस जादे로 केam कि कैसे करेंगे प्रयोग साला कि में प्रयोग स्वाला में जो कुछ आगे देखे क्या है कि विज्ञान पाठ योजना के प्रारूप तथा प्रमुख उपागें यहों प्रमुख पद्धिखिर सबसे जादे इंपोर्टेंट आप अभी टीक लगा लीजिए मैं आपसे बता जे रहा हूं कि सबसे जादे इंपोर्टेंट अभी आप टीक लगा लीजिए पेपर में गारंटीड है पूछेगा पिछले पेपर में तो 15 नंबर का पूछता था सलेबस बिल्कुल नहीं कटा ह जो आप लोग अगर परसान होगे कि 25% सलेवर्स इसमे भी कटा है तो थर्ड समेश्टर में आपका बिल्कुल भी एक परसेंट भी सलेवर्स आपका कटा नहीं है तो इस शीच को आप ध्यान दिजिए कि विज्ञान पार्थ योजना जो हम पार्थ योजना आपको बनवाएं दिजिए उसायन विज्ञान में पार्थ योजना बन जाएगा तो गहींन काहिं विज्ञान अगर आपका एक को पढ़ाते हैं आपको हम बताते हैं कोई चीजे तो उस भी या कोई सीरी обычно थो अब आधारीत आप यहां से पढ़े लिजें तो थोड़ा थोड़ा अगर एक चीज़े बिग्यान आप पढ़िए और बिग्यान से समाईत ये तीन चीज़े हैं तो आपका तीन-चार सब्जेक्ट के जो भी बच्चे होंगे जो भी छाथ शाज हैं दोस्त मित्रा हैं वो सभी लोग को फाइदा मिल जाएगा तो आपका पाठ्योजना जो भी योगात पर बीग्यान से सब्ज़ेएं तो चर्थीलÈंगा उसका मुल्यांकन किया गया क्या वहाइगा तो आपका मुलियांकन करके बताएगा कि आप समेस्टर में कितना पढ़े हैं तो कीसी जीज़ेंगी आपको काम अगर एक कोई कर रहे हैं तो मुल्यांकन करना बहुत ही हो इ यहां पर इसकी बात आएगी कि इनका मुल्यांकन के आधार पर अधारित उपलब्धी परिच्छन का निर्मान यहां विश्वसनीता यहां बैदता का निर्धारण इसमें 2-3 चीज़ों पर पढ़ेएं कि वस्तुनिस्ट पद जो होगे उसके उपलब्धी परिच्छन पर निर्मान यहां आधार अगर हम पाठ को पढ़ना चाहते हैं या अपना जो बीसा है, जो सफजिक्ट है उसको अगर हम पढ़ना चाहते है, तो हमारी क्रिया है मेला का मतलब कि आप जानना है, कि काफी क्रिया को मेला लगाना चाहिए ताकि लोगों में जागरुपता पहले वो लोग जाने कि नहीं हमाँ पुस्तकों को ले जाकरके अपने घर पर पहले उसको पुस्तकों के बारे में जाने अपुस्तकों को ले जाकर अपने घर पर उसके बारे में जाने जैसे ग्रिविज्ञान के पुस करने उसको हुआए है कि वहाँ पे व्यक्ति को ऐसा होना चै down地 Counter to पासीजह तक आप भ हो सकते हैं इस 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 बारे में उसको मेला के मतने से उसक्राइप में आपको बताना चाहिए उस परेटन में से उनको ल हुए कमा करनinya उसके पाद उद्यानת ब्रहमड के निस लगाकर के बलाइन दोख सभ को श्कुंद लग लग चीजों को दिखाना चाहिए कि बिज्ञान के कुछ चीजें क्या-क्या है उसके बाद आउधाड़ा है उम्मांचीत्र जैसे आपको अगर क्लास में आप आ रहा है तो कोई एक मांचीत्र को आप बनाए बनाकर के लिया करके बच्चों को माध्यम सिखाए जैसे पतिया निकलना सुरू होती है उसके डालिया निकलना सुरू होती है पतिया हरी होती यह सब चीज आगर आप समया रहें कोई आप बनाकर पूरा खिक दं पल्र और। थे ऩे सब क्या है पाठ सागामी क्रिया है से वह आसान हो जाती है बच्चा बखंची जी से समझ पाएगा उस लिए अगम होते हैं उन हुपाघम के बारे में हम लोग अध्यन करेंगे जानेंगे तो अप नेकोर आप इस घुख का पहले आप एक बार इस जयी शर्च के लिए कि एक बार विर को यागा आगे देखिे आपको बिज्ञान के मादन से लेकर करें लेकिन आपको सलेवस को बिला खरके और यह नहीं कि थोड़ा सा चपर जोब्ला कर चेंट होगा तो उसको आपको फिर से पढ़ा करके एक अलग वीडियो पुराने प्रारूप पूछेगा तो 15 नमरे पूछेगा और एक अगर 5 नमर चार नमर में जो ही पूछता था उसमें तो यह गारंटी है कि पाठ योजा या उनके प्रारूप या उनके भ्रमुख पद कि उनके कितने पद होते हैं अलग-अलग पद प्रस्तावना कैसे निका अगने जिनके आपको भी नॉट करले उसजा यह सिछन सैकी सामगरियान तीये तुम्हान लीजा आपके सीछन बीदिया और पाथ ही योजना आप यहां से भी ध्यान दिजी कि आपको हुम अगर सुरूपह भी कराएंगे, आपका सलेवस जब भी फूरोर मने जब भी करारा देते हैं, तो आपका यहांasih सिछन विधियाओं से सुरूप कराएंगी कि सिछन की कितने विधियां बश्रू कराएंगे जब अब कि उसमें कभर हो जाए गया किपना पको पता अभी तक तो सिर्फ तीन चीजह हो रहे थी कभर, सलेबस लेकर चलेंगे तो उसमें तीन चीजह होगी, विघ्ञान, गृरिविघ्ञान, और जीविघ्ञान, लेकिन जब वीधियां, जहां सिछन वीधियां ज़ले करक key चलेंगे, इसमें आपका सब्जेक्ट और उसमें जुड जाएगा वो है मयत प्रमुख पद इरके बताएंगे कि जो पाठ ハयोजना के प्रमुख पद क्या-क्या है क्योंकि आप अगर पाठ हियोजना के प्रमुख पद जिब जान जाएगे तो आप उसको गर याद कर लेंगे तो तुरंत आपको हम कैसे कैसे बनाना एक धाचा बनाएंगे तुरंत और कहां क्या लिखना है उस चीज को आप समझाते चले जाएंगे आपको बहुत तेजी सी याद हो जाएगा तो सबसे पहले हम सिच्छन विदियां, सिच्छन विदियां के बाद प्रमुखपद और उसके बाद पाठ योजिना बनाना सिखाएंगे और उसके बाद आपका जो कुछ भी सलेबस रहेगा एक सीरियल बाई से ले करके चलेंगे आप लोग को कोई दिक्कत होगा तो आप लोग कमेंट बाक्स में कमेंट कर दीजेगा वैसे क्लास हम यहीं से लेके चलेंगे यह अच्छा सलेबस आप लिखे रहेगे तो यह मत परसान होईगिए का नहीं सीरियल से चलेगा सब यह सब से एकदम दुर रहेगा बाकि आप लोग एदम अपना feedback बहुत अच्छा मैं आपका आशा भी दिलाता हूं कि जैसे आप first semester ने बहुत अच्छा number पाएंगे क्योंकि आप अगर अच्छा करके आए हैं सलेबस वाई जिक दम पूरा आपका topic एदम फसा है अच्छा paper करके आए हैं आप लोग का feedback हमको मिला आए तो आप लोग का result भी बहुत अच्छा आएगा मैं इसके बहुत कामना करता हूं और इसी के साथ धन्यवाद